आज हम बात करेंगे कि बच्चे एग्ज़ाम के लिए किस तरह से अपने आप को तैयार करें। कोई भी चीज़, कोई भी हमें एक तैयारी शुरू करने से पहले या कोई भी चीज़ करने से पहले हमें उसको ठीक से प्लान करना ज़रूरी है और उसको ऑर्गेनाइज़ अपने आप को करना ज़रूरी है। सो, पढ़ने के लिए we should first of all organise and plan our study area. आपकी पढ़ाई की जो जगह है वो एक थोड़ा सा सेपरेटेड एरिया होना चाहिए, उसके अंदर टेबल थोड़ी सी बड़ी होनी चाहिए। पुराने ज़माने में बोलते थे कि जितना वाइड आपका हाथ चलता है जाता है उतनी ही आपकी सोच बड़ी होती है। तो इस तरह से ही हमारा टेबल जो है वो इतना बड़ा होना चाहिए जिससे कि बच्चे थोड़ा सा आराम से फैला के अपनी किताबें थोड़ा सा पढ़ सकें। जो स्टडी एरिया है वो कॉमन एरिया से थोड़ा दूर होना चाहिए, किचन या जो गेस्ट रूम है उनसे थोड़ा सा अलहदा हो ताकि वहाँ पे किसी तरह का शोर शराबा ना हो। बच्चे का एक लाइट स्नैक और वाटर बॉटल वहाँ पे रहनी चाहिए ताकि बच्चे के पास बहाना भी ना रहे। अगर टाइम टू टाइम उसको थोड़ी बहुत भूख लगे तो वो स्नैक्स और अपना पानी वानी वहीं पे ही ले सके। कभी भी बच्चे को आप ये इनकरेज ना करें कि वो वन गो में छः छः घंटे सात सात घंटे बैठ के पढ़े, क्योंकि बिलीव मी दो घंटा डेढ़ घंटा से ज़्यादा आपका कंसंट्रेशन स्पैन नहीं होता है। So after every one and half to two hours you should take a small break. Ten minutes fifteen minutes. उस टेन फिफ्टीन मिनट्स को कैसे करना है, आपको थोड़ा सा वॉक कर लें, थोड़ा सा स्ट्रेचिंग कर लें, कुछ नेक की और आइज़ की एक्सरसाइजेज होती हैं वो कर लें, ताकि आप थोड़ा सा दिमाग से फ्रेश हो जाएं। लॉन्ग एंड डीप ब्रेथ्स आप ले सकते हैं। अगर आप दिन में सात आठ घंटे से ज़्यादा पढ़ रहे हैं तो इन छोटे ब्रेक्स के अलावा आपको एटलीस्ट दो लंबे ब्रेक्स जो कि एक घंटे के आसपास के हों वो आपको लेने चाहिए। किसी न किसी तरह की फ़िज़िकल एक्टिविटी अपने रूटीन में ज़रूर डालें, चाहे वो कोई भी हो, बास्केटबॉल खेलना, बैडमिंटन खेलना या कुछ भी। उसके अलावा जो दूसरा ब्रेक होता है उसके अंदर आप रेस्ट कर सकते हैं, एक शॉर्ट नैप ले सकते हैं या अपने फ्रेंड्स से बातचीत कर सकते हैं, किसी भी तरह से कोई भी एक सोशल एक्टिविटी कर सकते हैं जो कि आपको थोड़ा सा डी स्ट्रेस करती है। Then we should plan our curriculum. हमें अपने कोर्स को जितने भी नंबर ऑफ़ डेज़ हमारे पास बचे हैं उसके हिसाब से डिवाइड कर लेना चाहिए। फॉर एग्जांपल, आपके पास अगर महीना बचा है और दस चैप्टर्स हैं तो तीन दिन के अंदर एक चैप्टर होगा। ये हमारा लॉन्ग टर्म गोल हो गया कि तीस दिन में हमें दस चैप्टर करने हैं। Then we should set small daily basis goal कि एक दिन में हमें उस चैप्टर का कितना पार्ट करना है। जो ये टाइम टेबल आप बनाएं ये बहुत बैक टू बैक नहीं होना चाहिए, इसमें बीच में स्पेसेस होनी चाहिए ताकि अगर कोई भी किसी भी तरह से कोई बिज़ी हो गए, कोई घर में मेहमान आ गए तो आप उसको फिल इन कर सकें, उस जो टाइम उसका अंदर वेस्ट हो गया उसको आगे जाके उसको फिल कर सकें। हफ्ते के अंदर छः ही दिन प्लान कीजिए, सातवां दिन फ्री रखिए आप अपने रिवीजन के लिए, रिपीटेशन के लिए और अगर कुछ चीज़ छूट गई है उसके लिए।
पढ़ाई कभी भी आप अकेले में करेंगे तो उसका जो रिज़ल्ट आएगा उससे बेटर रिज़ल्ट्स आते हैं जब आप ग्रुप स्टडी करते हैं। तो कभी भी कोई टॉपिक आपने पढ़ा है उसको फ्रेंड के साथ डिस्कस करना और किसी भी तरह की कोई भी बातचीत अपने दोस्तों के साथ करने से वो चीज़ आपको बहुत आसानी से याद हो जाती है। याद करने के और भी बहुत तरीके हैं, उसके बारे में हम अपने आगे के वीडियोस के अंदर भी कुछ बात करेंगे। बाकी नोट्स आप बना सकते हैं, जैसे कोई भी आपने टॉपिक पढ़ा, वो टॉपिक को एक लाइन में आप किस तरह से डिस्क्राइब करेंगे वो एक स्मॉल नोट बोला जाता है या चीट नोट बोला जाता है। तो उस एक लाइन को देख के आपको वो पूरा टॉपिक याद आ जाए, इस तरह से उसके अंदर हम लोग एक समरी बना के एक स्मॉल नोट बना लें। हमें डिस्ट्रैक्शन से दूर रखना है अपने आप को। जो आपका स्टडी एरिया है उसको एक मंदिर की तरह से एक पायस प्लेस समझ के और वहाँ पर आप जाएँ। तो किसी भी तरह की जो डिस्ट्रैक्शंस हैं, जैसे आपके फ़ोन्स हैं या लैपटॉप्स हैं या लैपटॉप के अंदर जो आपकी और बहुत सारी ऐप्स हैं, आजकल ऐप्स आ गई हैं जिससे कि आप उनको ब्लॉक कर सकते हैं दो दिन के लिए, तीन दिन के लिए, पंद्रह दिन के लिए। तो इस तरह से ताकि आपको वो इच्छा ही ना करे और अगर आप जाएँ भी तो वो ब्लॉक्ड हों साइट्स। तो इस तरह से करके हम अपने आप को सेल्फ़ रेगुलेट कर सकते हैं, अपने आप को सेल्फ डिसिप्लिन कर सकते हैं। इसके अलावा मैं इस वीडियो के अंत में यही बोलना चाहूँगी कि बच्चों, आप ये देखिए कि जिस चीज़ को भी आप मन लगा के दिल से करते हैं उस चीज़ में आप हमेशा अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, बेटर कर सकते हैं। तो अगर आप समझ के किसी भी चीज़ को दिल लगा के अगर करेंगे तो ऑब्वियसली आप उसमें बेटर परफॉर्म करेंगे। तो कभी भी पढ़ाई को एक स्ट्रेस की तरह से मत लीजिए। ये एक चीज़ एक ऐसी है जो कि बहुत ज़रूरी है आपको लाइफ में अपलिफ्ट करने के लिए। This is a necessity. तो उस चीज़ को हम समझ के और लर्निंग बेस पे चलें, ना कि क्रैमिंग। और सिर्फ हमारा गोल एग्ज़ाम के अंदर अच्छे मार्क्स स्कोर करना नहीं होना चाहिए। हमें अपने आप को इंटेलिजेंस लेवल बढ़ाना है, अपनी नॉलेज को बढ़ाना है और जो हम पढ़ रहे हैं उसको हमें प्रैक्टिकल लाइफ में किस तरह से इस्तेमाल करना है वो तभी हो पाएगा जब हम उसको समझ के, अंडरस्टैंड करके और कर पाएंगे। तो मेरा अंत में यही कहना है, समझ के, सोच के, आराम से, बिना किसी स्ट्रेस के पढ़ें। Happy studying.